है हैलो जी राधे राधे कैसी है मेरी यूटूब फैमली ऑइब हुप अच्छी होंगे स्वस्थ होंगे और खुश होंगे फी तो यहां पर हो रही है मेरी सफाइ यह जो ब्रॉर है ना किचन में जो यह नीचे वाले मतलब जो मडियूल मडियूल भी नहीं है यह मतलब इसमें आद्धास आया क्या बताओं मैं आपको मतलब पूरी तरह से भी नहीं है तो थोड़ा सा यह लगाए हूं और बस बाकी पूरी तरह से मोड्यूल की चन्नी है यह तो यहां पर बार बार ना दाग धब्बे लग जाते हैं तो बड़े गंदे से लगते हैं इस गिर जाए तो वो भी दिखते हैं तो अच्छा नहीं लगता है फिर इनको मैं बार बार साफ कर रही थी मतलब तीन चार तीन चार दिन के बाद तो होई जाते हैं यह साफ करने को तो यहां पर हो रही थी मेरी सफाई तो चलो फिर मैं आप से जो उस दिन मेरी बात हो रही थ कर पाई ना क्योंकि उसमें एक यहां पे काट रेजडी होगी थी एक मतलब कोई 15-16 साल का बच्चा था एक्सपायर हो गया तो फिर मैं बंडे मनाती अपना तो फिर अच्छा नहीं लगता तो फिर मुझे जाना था सेकुड़े को बजा तो मुझे फिर शॉपिंग करनी थी दो तिन अपने लिए कुछ सूप लेने थे तो मैंने सुचा कि चलो आपको बताती है तो फिर वो हो नहीं पाया तो और ही दोस्तों भूमी मैं आपको दिखानी पाई तो अब उस बच्चे का भी पतनी आज 8-9 दिन होगे उसको एक्सपायर होए तो उस वज़े से फिर मैं मैं चलो कुमी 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 करनी मैं कुमी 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 करनी मैं कुमी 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 ठीक है ना बजार जाएंगे अज मैं और अंकी बई है न और तो घर मे रहेगा अकेला रहेगा ठीक है अकेश रहेगा रहे लीगा न तेर को लेके जाएंगे तेर को ने की जाएंगे तेर को नी हम न खा पी के आएंगे बजार ठीक है मैं और अंकी बहिए जाएंगे बजार मैं और अंकी बहिए बजार जाएंगे आज मैक्स एकसी शोई शोई कर रही है मैक्सी है शोई शोई चोई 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 तो यहां पर मैंने यह साग था थोड़ा यहां नीचे क्यारी है तो वह मेरी तो नहीं है निकाल लेड़ा यहां से तो वह मैंने फिर साप आलक था थोड़ी सी साउफ भी आप साफ सूफ करने के बाद इसको काट लिया फिर यह डाल रही हूं इसको कुखर में आपके मतलब अपन अपना तरीक होता है बनाने तो मैं तो ऐसे बनाती हूं तो चकिशलो आपको भी बता कि मैं कैसे बनाती हूं तो बनाते तो सभी हैं पर अपने तरीक होता है और अपने अपने तरीके से बनाते हैं तो मेरे ख्याल से मैक्समम लोग ऐसे बनाते होंगे तो जैसे कुकर में ये डाल दिया तो अब इसमें जैसे थोड़ा सा ये चाबल डाल दिये दो दोने के बाद थोड़े से मतलब कटोरी विनी डालने थोड़े से डालने तो उसके बाद फिर इसमें जो है वो साबुत हरी मिर्चे डाल देनी उसके बाद फिर इसमें ये साबुत जो है वो लहसन डाल देना ये तो इसके तो फिर टेस्टी बड़ा चाता है उसके बाद फिर इसमें वो डा डाल देना इसको हल्दी बगेरा यह सारा कुछ न हल्दी नमक हो गया यह अध्रक पिसा हूब डालदे नहीं मतलब इतना पानी डालना कि मतलब लग जाता है पता कि मतलब हो जाएगा इतने में तो जादा भी पानी डालना ने तो भी बिल्कुली फिरी हो जाता है तो यहां पे यह हल्दी नमक वगेरा यह डाल दिया मैंने अब कुकर का धकन चड़ा देंगे और इसको रख कि यहां पे धकन चड़ा दिया मैंने अब यह रख दिया गैस पे तो इसको 5-6 विसल तक आने देने के बाद फिर यह देखो उसके बाद फिर यह इस तरह का मतला अच्छे से डंडे से गोट ले ना इसको ना कई तो चलो ग्राइंड पे कर लेते हैं मिक्सी जार में तो मैं तो ऐसे करती हूं इसको डंडे से घोट घोट के घोट घोट के फिर तो तो आस दिन में तो मेरी सुबह मतलब मॉर्निंग में वाक करने जाती हूं तो वो नी पाई थी आज कभी-कभी मतलब 4-5 दिन से थोड़ा डिस्टर्व थी कुछ पतनी क्या है य को ज ministra युअ तो अब कम से कम 2-5 किलोमेटर की वाक करके आई हूं तो पहले तो मैंने नास्तव गरारा किया था 11 वजए फिर मैं चली गई थी तो अब बस वाक करके आई हूं तो तो आभी देखती हूं मैं कि क्या यह मैगसी बड़ा चिला रहा है पीछे से तो देखती हो आप जो भी काम होगा वह पो आप सचेर जरूओर करूँगी हां क्या हुवा क्या हुआ क्या हुआ ऊपर उपर कि अच प्रॉट कि अच्छू ऑा घच चलो जगंदा चालो कि आप लेके गए थी तेर को लेके गए थी तेर को लेके गए थी तो चलो जी फिर यहीं पर वीडियो का अंत करती हूं मिलती हूं अगले व्लॉग में तब तक के लिए राधे राधे कि ऊ हल लेके अंत करहें लेके वहीं है कि अ विर राधे राधे रामした बाति हön